हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Israfil Study में। आज के इस वीडियो में हम DNA और RNA में अंतर जानेंगे। ये जो क्वेश्चन है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए वेरी वेरी इम्पोर्टेंट है, तो इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा ताकि आप अच्छे तरीके से समझ सके। मैं आपको पांच पांच अंतर बताऊंगा DNA और RNA में। तो चलिए पहला अंतर जान लेते हैं DNA तथा RNA में। तो पहला अंतर है दोस्तों डीएनए में, इसका पूरा नाम डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड होता है, यानी डीएनए का फुल फॉर्म यानी पूरा रूप नाम होता है डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड। ठीक है, यह है डीएनए का पहला अंतर। दूसरा देखिए RNA में, तो RNA में पहला अंतर है इसका पूरा नाम यानी full form ribose nucleic acid होता है, RNA का पूरा नाम यानी फुल फॉर्म। अब दूसरा अंतर देखिए, इसमें डीऑक्सीराइबोज शर्करा पाई जाती है। डीएनए का फुल फॉर्म क्या है? डीऑक्सीराइबोज, मतलब डीएनए में डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिड है, इसीलिए इसमें जो है डीऑक्सीराइबोज शर्करा पाई जाती है डीएनए में। दूसरा अंतर है RNA में, इसमें राइबोज शर्करा पाई जाती है। ठीक है, अब देखिए तीसरा अंतर डीएनए में, इसमें एडिनिन, ग्वानिन, साइटोसिन, थाइमिन, नाइट्रोजनी क्षारक पाई जाती है, यानी डीएनए में एक दो तीन चार पाँच क्षारक पाई जाती है, एडिनिन, ग्वानिन, साइटोसिन, थाइमिन और नाइट्रोजनी। अब RNA में देखिए तीसरा अंतर, इसमें थाइमिन के स्थान पर यूरेसिल पाई जाती है, यानी RNA में सिर्फ यूरेसिल पाई जाती है, वो भी थाइमिन के स्थान पर। अब चौथा अंतर देखिए, डीएनए द्विकुंडलित होता है, मतलब कि डबल होता है, और RNA में यह अकुंडलित होता है। अब पांचवा अंतर देखिए डीएनए में, यह सभी जीवों में आनुवंशिक पदार्थ रूप में होता है, मतलब डीएनए सभी जीवों में आनुवंशिक पदार्थ के रूप में होता है। और RNA में देखिए पांचवा अंतर, यह कुछ विषाणुओं में आनुवंशिक का कार्य करता है। ठीक है, तो ये है डीएनए RNA में पांच अंतर।